Hello friends, welcome to electricalhub। इस वीडियो में हम Two Port Network से एक शॉर्टकट मेथड देखेंगे Y और Z पैरामीटर्स निकालने के लिए। इसके जरिए आप बहुत ही जल्दी Y और Z पैरामीटर्स को निकाल पाएंगे, इजीली निकाल पाएंगे। तो अगर आपको Two Port Network से रिलेटेड और भी क्वेश्चंस देखने हैं तो नीचे आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहां से आप जा करके सारे वीडियोस को देख सकते हैं। यहाँ पे हमने सात आठ अच्छे अच्छे क्वेश्चंस किए हैं Two Port Network पे। यहाँ पे हमने Y, Z parameter, A B C D, hybrid parameters, इस टाइप के सारे पैरामीटर्स को निकाला हुआ है। तो आप जा करके वो वीडियोस भी जरूर देखें। तो यहाँ पर हम देखेंगे shortcut method to find Y and Z parameters. ठीक है, ये मेथड हर जगह अप्लाई नहीं होगा, इसके भी कुछ रूल्स हैं। तो ये मेथड जो है only applicable for T and pi networks. ठीक है, जहां पे आपको टी नेटवर्क मिलेगा और पाई नेटवर्क मिलेगा, वहां पे आपको Y और Z पैरामीटर्स को निकालने के लिए जो मैं मेथड बताने वाला हूं उसको अप्लाई करके आप निकाल सकते हैं। अब ध्यान देना है कि जैसे आपको टी नेटवर्क दिखता है, कहीं भी आपको टी नेटवर्क दिखे जहां पे वाई जेड पैरामीटर निकालना है, तो टी नेटवर्क दिखे तो आप कैलकुलेट कीजिए Z पैरामीटर। ठीक है, इसको याद रखेंगे। और पाई नेटवर्क दिखे तो वहां पर कैलकुलेट कीजिए Y पैरामीटर्स। अब जब आपको Z पैरामीटर मिल जाएगा या Y पैरामीटर मिल जाएगा तो आपको पता होगा Y is equal to Z inverse. ठीक है, मतलब कि Y मिलेगा तो आप Z निकाल लेंगे। इस टाइप के क्वेश्चन हमने पहले भी किए हैं, वो वीडियो आप देखिए जरूर। ठीक है, और Z निकाल लेंगे तो Z का भी जो इनवर्स होता है वो Y इनवर्स होगा। ठीक है, तो Y मिलता है तो Z निकाल लेंगे, Z मिलेगा तो Y निकाल लेंगे। ठीक है, तो आपको ये ध्यान रखना है कि T नेटवर्क दिखा तो Z पैरामीटर निकालना है, पाई नेटवर्क दिखा तो Y पैरामीटर निकालना है। अब जैसे उसको एग्जाम्पल से समझते हैं, तो यहाँ पे पहले एग्जाम्पल है, देखिए यहाँ पे हमारे पास टी नेटवर्क है। अब टी नेटवर्क को कैसे पहचानेंगे, तो यहाँ पर देखिए एक, एक एलिमेंट इधर है, एक एलिमेंट इधर और एक बीच में एलिमेंट है। ठीक है, ये टी जैसा शेप बना रहा है, ऐसा टी, तो ये क्या हुआ, टी नेटवर्क है। टी नेटवर्क और पाई नेटवर्क आपने पढ़ा भी होगा कॉलेज में। ठीक है, तो जब ऐसा सर्किट दिखे, सिंपल सर्किट दिखे, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले देखिए यहां पर के जो एलिमेंट होता है Z one one, Z one one कैसे निकालेंगे, इन दोनों को ऐड कर देंगे, यहां पर जो रेजिस्टेंस है उनको ऐड कर देंगे, तो ये हो जाएगा टू प्लस वन कितना हो जाएगा थ्री। तो ये क्या हुआ हमारा जेड वन वन। अब जेड वन टू कैसे निकालेंगे, जेड वन टू के लिए सिंपली यहां पर जो एलिमेंट होगा उसको आपको जस का तस लिख देना है।
ठीक है, अब निकालेंगे Z two one. Z two one के लिए भी इसी को लिखेंगे यहाँ पर Z two one, और जब Z two two निकालेंगे यहाँ पर का एलिमेंट तो इन दोनों को ऐड कर देंगे। ठीक है, तो फाइव प्लस वन कितना हुआ, सिक्स। तो ये आपका Z पैरामीटर हो गया, जहां पे ये क्या है Z one one, Z one two, Z two one and Z two two. एक बार और रिपीट करता हूं, ये कैसे निकाले हम लोग। पहले इन दोनों को ऐड कर दिए, ठीक है, ये आ गया। फिर ये बीच वाला जो एलिमेंट था उसको यहां और यहां लिख दिए। अब ये इन दोनों को ऐड कर दिए और यहां लिख दिए, तो ये हमारे चारों एलिमेंट यहाँ पे मिल गए। जहां पे कुछ इस टाइप का टी नेटवर्क दिखता है, इसी टाइप का, वहां पे आपको निकालना है ऐसा। अब देख लेते हैं पाई नेटवर्क के लिए। तो पाई नेटवर्क के लिए बताया मैंने, पाई नेटवर्क के लिए वाई पैरामीटर कैलकुलेट करेंगे। तो वाई पैरामीटर कैसे कैलकुलेट करेंगे, जैसे कि देखिए यहाँ पे पाई नेटवर्क है जो पाई के शेप में है, देखिए ऐसा, ठीक है। तो यहाँ पर तीन ओम, दो ओम और छह ओम का यहाँ पर रेजिस्टेंस लगा हुआ है। तो सबसे पहला काम आपको अगर ओम में दिखे यूनिट तो उसको क्या करना है, रेसिप्रोकल कर देना है। ईच का रेसिप्रोकल कर देना है, हर एक का रेसिप्रोकल। तो तीन का रेसिप्रोकल वन बाई थ्री, टू का वन बाई टू और सिक्स का वन बाई सिक्स, ठीक है। और ओम का रेसिप्रोकल क्या होता है, महो, ठीक है, जिसका साइन देखिए ओम का जस्ट उल्टा होता है, अपोजिट पलट देंगे जैसे ही, ठीक है। तो तो वाई पैरामीटर निकालने के लिए सबसे पहले क्या करना होगा, ओम को महो में चेंज करना पड़ेगा। अब इसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पर भी सेम जो टी नेटवर्क था उसी टाइप का है, थोड़ा सा यहाँ पे ट्रिकी है, वो ध्यान रखेंगे। सबसे पहले क्या करेंगे, इन दोनों को ऐड कर लेंगे जैसा कि उसमें करते थे। यहाँ पर देखिए वन बाई थ्री प्लस हो जाएगा वन बाई टू। अब बीच वाला जो एलिमेंट होता था उसको यहाँ यहाँ लिख लेते थे, तो यहाँ पर भी वही कीजिए, वन बाई टू लिख लीजिए, वन बाई टू लिख लीजिए, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप, जब यहाँ के एलिमेंट लिखेंगे उसका हमें साइन को चेंज करना है, ठीक है। यहाँ पे माइनस लगा देंगे, मतलब माइनस से मल्टीप्लाई करना है दोनों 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 जगहों पर, ठीक है। तो इतना ध्यान रखेंगे, यहाँ पर कुछ नहीं करना होता है, जस का तस लिख देना होता है, यहाँ पर हमें माइनस साइन लगाना है, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे, यहाँ का एलिमेंट निकालने के लिए इन दोनों को ऐड कर देंगे सिंपली, तो one by two plus one by six हो जाएगा। तो y is equal to क्या निकल कर आएगा, इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करता हूं मैं। सिंप्लीफाई करेंगे तो one by three plus one by two कितना होगा, ये हो जाएगा फाइव बाई सिक्स, और ये जस का तस रहेगा वन बाई टू, ये भी माइनस वन बाई टू, और आखिरी टर्म ये कितना हो जाएगा, टू बाई थ्री हो जाएगा।
ठीक है, सिंप्लीफाई कर दिया थोड़ा मैंने इसको, तो ये आ जाएगा टू बाई थ्री। तो ये क्या हो जाएगा, वाई वन वन हो जाएगा, ये वाई वन टू हो जाएगा, वाई टू वन हो जाएगा ये टर्म, और ये हो जाएगा वाई टू टू। तो इस तरह आपको वाई पैरामीटर मिल गया, कहाँ से, पाई नेटवर्क से। अब आपको अगर निकालना हो जेड पैरामीटर, तो आपको जेड, जेड पैरामीटर निकालना है तो z is equal to Y inverse कर दीजिए। और यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे हमें y निकालना है तो y is equal to z inverse करेंगे। ठीक है, ये इनवर्स का जो फंडामेंटल है वो आपको अदर वीडियोस में मिलेगा, वहां से आप इसको देख सकते हैं। तो इस तरह आपको जैसे ही इस टाइप के नेटवर्क दिखे वहां पे आपको शॉर्टकट मेथड लगाना है, फट से आपको आंसर निकाल लेना है, y निकालेंगे या z निकालेंगे, इसको ध्यान रखना है। ठीक है, इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे जल्द ही अगले वीडियो पे। THANKS FOR WATCHING.